आज हमारी Cooking Journey की ट्रेन पहुंच चुकी है हमारे साउथ इंडियन रीजन की तरफ और हम बनाने वाले हैं idli सांभर एंड उसको कॉम्प्लीमेंट करती हुई बहुत ही tasty सी chatni. I hope guys video आपके लिए यूज़फुल रहेगा, सो वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे ये tasty sambhar, जिसको कि बहुत ही इंस्टेंटली बना करके तैयार करेंगे एंड सब चीज़ें एक साथ ही बनानी है, कोई प्री प्लानिंग नहीं है। तो मेरे पास घर पर कुछ सब्जियां रखी थी, जैसे घिया, कद्दू, मूली और गाजर। आप इसके अलावा और भी सब्जियां ले सकते हैं। तुअर दाल है, इसको मैंने धोकर ना एक डेढ़ घंटे पहले ही पानी में भिगो दिया था। कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिसमें कि हींग, लाल मिर्च, कड़ी पत्ता, राई और जीरे का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। एक प्याज को मैंने चॉप कर लिया है और अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। तो चलिए प्रेशर कुकर को रखते हैं हम गैस पर और डायरेक्ट ही हम अपने sambhar को फ्राई करेंगे। ऑयल ले लिया है मैंने और अब जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे सारे खड़े मसाले, भूनेंगे इन्हें और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हम प्याज। प्याज को भी थोड़ा सा भूनेंगे और उसी के साथ हमें इसमें ऐड कर देना है अदरक लहसुन का पेस्ट भी, जिसे भी हमें थोड़ा सा भून लेना है। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे जिसमें कि नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ। इन मसालों की क्वांटिटी थोड़ी कम रखिए क्योंकि sambhar बना रहे हैं तो sambhar मसाले का भी इस्तेमाल करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टमाटर, जिसको कि ना मैंने बहुत मोटा-मोटा कट कर लिया, तो बड़े साइज़ का टमाटर था। हमें इसे बिल्कुल मैश नहीं करना है और इसे भी हम मसालों के साथ भूनेंगे। अब आप देख सकते हैं कि मसाला ना थोड़ा सूखा-सूखा लग रहा है, तो इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे जिससे कि ये मसाले जले नहीं, अच्छे से भून जाएं। तो थोड़ा पानी ऐड करके हम इसे भी लगातार चलाते हुए भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी सब्जियां जो हमने काट कर रखी थी। और आप देख सकते हैं टमाटर जो है ना वो बिल्कुल मैशी नहीं हुआ है क्योंकि इसे हमने बड़ा-बड़ा कट किया था। तो ये सारी सब्जियां ऐड कर दीजिए। सब्जियां अपनी पसंद की और भी ले सकते हैं। और इन सब्जियों को डालने के बाद में भी हमें इसे लगातार भूनना है क्योंकि हम अलग-अलग से इन सब्जियों को नहीं बना रहे हैं, हम साथ में ही दाल के ही साथ में इसे पकाएंगे, इसलिए सब्जियों को ना मैंने थोड़ा बड़ा-बड़ा कट किया था। अब हम इसमें ऐड कर देंगे sambhar मसाला, जो कि हमारे sambhar को एक बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देगा। तो आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, मेरे पास जो अवेलेबल था मैंने वही लिया है। इसे भी मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं सब्जियों में ना अभी कितना अच्छा कलर आ गया है। साथ में मैंने इसमें तुअर दाल जिसको कि भिगो कर रखा था उसे भी ऐड कर दिया है। भिगो कर हमने इसे इसलिए रखा था क्योंकि ये ना बहुत जल्दी से मैश हो जाएगी। तो अब बस इसे भी लगातार चलाते हुए मसालों में मिक्स करेंगे और अब ऐड करेंगे पानी। तो पानी आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। वैसे sambhar थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। और तुअर दाल की ना एक खासियत भी होती है कि रखने के बाद में, पक जाने के बाद में जब आप इसे थोड़ी देर रख देंगे ना तो ये गाढ़ी हो जाती है। तो अभी मैंने क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, तो चलिए इसे विसल लगने देते हैं, हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। आगे की तैयारी में हम बनाने वाले हैं ये tasty idli, जिसको कि ना मैंने, अ, वेजिटेबल्स वगैरह डाल करके बनाया है। तो idli बनाने के लिए हमें सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक कप सूजी ले ली है।
अब इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो आधा चम्मच नमक ऐड कर दिया और जिस कप से नापकर मैंने सूजी ली थी, उसी कप से नापकर आधा कप दही ले लिया है। तो ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दही है और उसी कप में मैंने आधा कप और पानी ऐड कर दिया है तो उसे भी मिक्स कर देंगे। आप दही की जगह बटर मिल्क का यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप बटर मिल्क ले रहे हैं तो एक कप सूजी के साथ एक कप बटर मिल्क ही लगेगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे रेस्ट करने के लिए हमें छोड़ देना है, क्योंकि सूजी जो है ये पानी को अब्जॉर्ब कर लेगी, सोक कर लेगी अपने अंदर और फूलेगी। तो थोड़ी देर के लिए इसे ढक देते हैं, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, तब तक आगे की कुछ और तैयारी करते हैं। पैन को रख लिया है मैंने गैस पर, उसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होते ही इसमें मैंने राई के दाने, कड़ी पत्ते और एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर दिया है। हल्का सा इसे हम सौते करेंगे। हमें ना किसी भी सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और मैंने एक छोटी कटोरी मैंने गाजर लिए जिसको बारीक कट कर लिया था, काजू लिए हैं उन्हें भी बारीक कट कर लिया था और शिमला मिर्च लिए है ग्रीन कलर वाली, उसे भी बारीक कट कर लिया था। सबको हम तेज़ फ्लेम पर, गैस का फ्लेम बिल्कुल भी मीडियम नहीं करना है, तेज़ फ्लेम पर हम इसे हल्का सा पका लेंगे। क्रंचीनेस इनकी बरकरार रहनी चाहिए। थोड़ा सा इसमें सॉल्ट ऐड किया है, थोड़ा हल्दी पाउडर अच्छे से कलर के लिए और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी हम इसमें ऐड करेंगे। सॉल्ट आप यहाँ थोड़ा कम ही रखिएगा क्योंकि हम ऑलरेडी सूजी वाले बैटर में सॉल्ट ऐड कर चुके हैं। तो देखिए बहुत अच्छा सा कलर आ गया हमारे मिक्सचर में और अब हम इसे इस सूजी में मिक्स कर देंगे। और देखिए हमारी जो सूजी है ना वो भी अच्छी तरह से पानी को ऑब्जॉर्ब कर चुकी है, फूल चुकी है। तो देखिए बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा हमें, जब तक हमने ये सब प्रिपेयर किया तब तक सब रेडी हो गया। अच्छी तरह से इसे हम मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं कि अभी जो ये बैटर है ना काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी में है। सो इसमें थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे और इसे ना लिक्विड कर लेंगे थोड़ा सा, जैसे कि idli का बैटर होता है। तो थोड़ा सा पानी इसमें मैंने ऐड कर लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। अब बिल्कुल ये तैयार है। तो idli के मोल्ड्स में मैं ऑयल लगा दूंगी, थोड़ा सा ग्रीस कर दूंगी और जब तक मैं ये वर्क कर रही हूँ ना तब तक मैंने गैस पर idli मेकर में एक गिलास पानी डाल करके उसे गर्म करने रख दिया है। बनाते वक्त हम इसमें आधा चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे जिससे हमारी idli बहुत ही फूली फूली बनेगी। बस इसे ऐड करना, इसे रख देना है हमें मोल्ड्स में और मोल्ड्स को हम सेट कर देंगे हमारे idli मेकर के अंदर, जिसमें कि हम पानी को पहले से ही उबाल चुके हैं। तो देखिए पानी अच्छी तरह से उबल चुका है। अब हम इसमें रख देंगे हमारा ये पूरा कंप्लीट मोल्ड और 10 से 12 मिनट का समय लगेगा मीडियम फ्लेम पर हमारी idli को बनने में। बस ढककर इसे रख देते हैं। इधर देखिए प्रेशर कुकर में भी विसल आ चुकी हैं, तो मैंने 2 से 3 विसल इसमें लगा ली थी। खोल कर देखते हैं इसे कि क्या हाल है हमारे sambhar का। तो आप देख सकते हैं अभी आपको ना बहुत ज़्यादा पतला लग रहा होगा। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें दाल भी आपको थोड़ी सी खड़ी लग रही होगी, बट लेकिन हमें इसे और नहीं पकाना है। इसमें खट्टा करने के लिए मैं ना इमली का पानी ऐड कर रही हूँ। इमली को मैंने भिगो लिया था और साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा काला नमक। काला नमक डाल के देखिएगा टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब ये विस्क लेंगे और विस्क से ना हम इस तरह से इसे चला देंगे। ऐसा करने से क्या होगा, हमारी जो दाल है ना वो अच्छी तरह से मैश हो जाएगी। लेकिन देखिए सब्जियाँ हमने बड़ी बड़ी कट की थी ना तो वो बिल्कुल वैसे ही खड़ी खड़ी रहेंगी।
अब ऑयल को गर्म कर लिया है मैंने, उसमें डाला है राई के दाने, ज़ीरा और हींग थोड़ा सा, और साथ में लाल मिर्च डाल दी है मैंने। अब हम ये छौंक प्रिपेयर कर रहे हैं हमारे sambhar के लिए। कड़ी पत्ते डालना तो बिल्कुल भी मत भूलना। इसे बस हल्का सा हम भूनेंगे और बहुत सारी चीज़ें हम इसमें नहीं डालेंगे। अब बस जैसे ही ये भून जाएगा ना, हमें गैस का फ्लेम कर देना है बंद और इसमें डालना है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इसे डाल देंगे हम sambhar के ऊपर और sambhar में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। अब प्रिपेयर करते हैं ये चटनी जो कि बहुत ही अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करेगी हमारे idli और sambhar को। चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ धनिया और ये है नारियल, जो कि पानी वाला नारियल आता है ना, वही ले रहे हैं बस। हरी मिर्च, अदरक और मूंगफली जिनको कि मैंने भून लिया था। अब मिक्सी का जार लेंगे और इसमें हम डाल देंगे सारी चीज़ें एक एक करके। तो बस नारियल को मैंने कट कर लिया था जिससे कि इसे पीसने में ना थोड़ी आसानी रहेगी। एक एक करके हम सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। तो नारियल डाल दिया है, मूंगफली डाल दी है, अदरक के टुकड़े डाल दिए हैं, हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी तीखा पसंद नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। और हरा धनिया हरा धनिया डालने से ना चटनी का जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। सीजलिंग के लिए मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है इसमें और बस थोड़ा पानी ऐड करेंगे ताकि इसे पीसने में हमें आसानी हो। और बस ढक्कन लगाकर हम इसे पीस करके तैयार कर लेंगे। और आप देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी, देखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है ये चटनी। चटनी को भी छौंकेंगे, इसके छौंक के लिए भी मैंने एक चम्मच ऑयल ले लिया है, उसमें राई के दाने और ये ना चने की दाल और उड़द की दाल दोनों को मिक्स कर लिया था, वो भी डालेंगे। हरी सॉरी लाल मिर्च डाली है, कढ़ी पत्थर डाला है और इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। ये दाल डाल करके जब हम छौंक लगाते हैं ना चटनी में तो बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो बस जैसे ही हमारा छौंक प्रिपेयर हो गया, हमने उसको चटनी के ऊपर डाल दिया है। और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने में एंड टेस्ट में भी ना बहुत ही गजब की होती है। एक बार ज़रूर से ट्राई करना। और यहाँ देखिए हमारी जो idli है ना वो भी तैयार हो चुकी है। तो आप देख रहे हो लगातार ना सारा काम एक साथ ही हो रहा है, मतलब sambhar अलग बन गया, जब तक sambhar बना तब तक idli बन गई। एंड ठंडा करके मैं इसे ना डीमोल्ड कर लूँगी। तो idli बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी है। और ख़ासकर जो बच्चे sambhar वगैरह नहीं खाते हैं ना तो उनको आप ऐसे ही दे सकते हैं breakfast वगैरह में, उन्हें वैसे भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगने वाली है क्योंकि हमने इसमें सब्जियाँ वगैरह सब डाल रखी हैं। तो ये खुद अपने आप में एक अच्छा सा टेस्ट लिए हुए हैं। और आप देख सकते हैं एकदम कंप्लीट जालीदार हमारी idli बनके तैयार हुई है। मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ। देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है एंड चटनी और sambhar के साथ तो बहुत ही अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करती है। सो ये था हमारा आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करना।